नमस्कार साथियों, कैसे हो? उम्मीद कर सकता हूं बहुत अच्छे होंगे। साथियों, मैं राकेश सियाग एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Om digital study पर। साथियों, आपको पता है मैं आपको छह पार्ट कंप्लीट करवा चुका हूं। आज हम सात नंबर पार्ट की बात करेंगे और आज एक नए टॉपिक से हम चर्चा करने वाले हैं। आज हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो टॉपिक रहने वाला है ऊतक का। आज हम ऊतक के बारे में चर्चा करेंगे। साथियों बता दूं, ऊतक का टॉपिक थोड़ा सा जीव विज्ञान या फिर Biology के अंदर थोड़ा सा कठिन माना जाता है, हार्ड माना जाता है, लेकिन काम करने का मज़ा उसी में है जो कठिन लगे। अगर आपको ये कठिन लगे तो आप इसी के ऊपर ज़्यादा काम करना, आपका बिल्कुल ये सही से याद हो जाएगा। मैं आपकी सहायता करूंगा और आप अपना सौ परसेंट देना इस टॉपिक के लिए। और यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। टॉपिक थोड़ा सा हार्ड है, थोड़ा सा हार्ड, और क्वेश्चन भी ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए थोड़ा ध्यान से देखना, एक दो बार रिवीजन कर लेना। बहुत सारे दोस्तों का ये डाउट आ रहा है कि सर पीडीएफ कब मिलेगा। तो साथियों मैं आपको दो दो तीन तीन टॉपिक एक साथ दे दिया करूंगा। जैसे जैसे ऊतक का टॉपिक कंप्लीट होगा उसके बाद मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा, है ना। उसके बाद फिर दो टॉपिक करवा के उसका पीडीएफ दे दूंगा, फिर दो टॉपिक करवा के उसका पीडीएफ दे दूंगा। इस प्रकार से आपको पीडीएफ में दे दूंगा कंप्लीट, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है, बस आप अच्छे से पढ़ो। और मैंने आपको कहा था कि अगर आप खुद नोट्स बना रहे हैं ना तो उससे तो बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता। खुद के नोट्स बनाए हुए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, हमारे याद बहुत जल्दी होते हैं, इसलिए आप खुद भी नोट्स बना सकते हो। अच्छे से मैं आपको डिटेल्स हैं, एक एक बात हम आपको करवा रहा हूं और बिल्कुल सीरीज से हम चल रहे हैं। ये नहीं है कि कोई टॉपिक करवा दिया कोई छोड़ दिया, नहीं, बिल्कुल एक एक बात मैं आपको करवाऊंगा, पूरी साइंस मैं आपको करवाने वाला हूँ। बस आपका थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए। अगर आप जुड़ चुके हैं तो क्लास को एक बार शेयर कर देंगे। आ, मेरी बात ये बुरी लगती होगी शेयर करने वाली बोलने की, लेकिन साथियों क्या करूँ, बोलना जरूरी है दोस्तों को। अब आपको नहीं बोलूँगा तो दूसरों दूसरे को किसको बोलूँगा बताओ, है ना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करेंगे, जिससे कि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए साथियों क्लास को स्टार्ट करते हैं। आपको पता होना चाहिए जो क्लास है मेरी, ये क्लास हर प्रकार के एग्जाम को कवर करती है। राजस्थान में इन एग्जामों को कवर करेगी और इंडिया लेवल के एग्जाम में रेलवे हो गया, एसएससी हो गया, पुलिस हो गया, या फिर अन्य कोई डीआरडीओ वगैरह, MP police, Bihar police, Rajasthan police, सभी प्रकार के एग्जाम को ये कवर करेगी। देखना साथियों, एक भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में बाहर नहीं जाएगा, ये मैं आपसे दावा करता हूँ, ठीक है। और ज़्यादा बोलने से कुछ नहीं होता, मेरे कंटेंट के ऊपर मुझे विश्वास है और आपको भी विश्वास करना पड़ेगा साथियों, वरना आपके पास कोई चारा नहीं है। चलिए शुरू करते हैं क्लास को। तो साथियों मैंने आपको अभी तक क्या करवा दिया, मैंने आपको कोशिका करवाया था। क्या करवाया था? कोशिका। मैंने क्या कहा था कि जो विज्ञान होता है ना, विज्ञान ऐसा सब्जेक्ट होता है जो हमें क्रमबद्ध पढ़ना पड़ता है, क्रम से पढ़ना पड़ता है। मैंने बताया था कोशिका के बारे में, जब मैंने आपको बताया था कि क्रमबद्ध अध्ययन को विज्ञान कहा जाता है तो हमें क्रम से पढ़ना पड़ेगा।
अब मैंने आपको कोशिका पढ़ाया था और कोशिका शायद आपको समझ में भी आया था। अब कोशिका से ही आपका निकलेगा ऊतक। कोशिका से ही क्या निकलेगा? ऊतक निकलेगा। अब समझना अच्छे से, मान लो एक ये कोशिका है, एक ये कोशिका है, एक ये कोशिका है, एक ये कोशिका है, ये चार कोशिकाएं हैं मान लो। अब इस कोशिका की उत्पत्ति उत्पत्ति व संरचना तीनों चारों की क्या है? समान है। उत्पत्ति और संरचना क्या है? समान। उत्पत्ति और संरचना इनकी क्या है? समान है। इस बात को समझने की कोशिश करना, मैं क्या बताने बताने की कोशिश कर रहा हूं कि मान लो ये चार कोशिकाएं थी, कोशिका के बारे में हमने पढ़ लिया, ये कोशिका, ये कोशिका और ये कोशिका। तो कोशिका है हमारे पास चार, चारों की उत्पत्ति भी समान है और इसकी संरचना भी समान है। कहने का मतलब ये उत्पन्न भी उसी तरीके से हुई है, एक एक जैसे से हुई है चारों की चारों, और इनकी संरचना दिखने में भी एक जैसी है ये चारों की चारों। तो कोशिका की उत्पत्ति और संरचना समान हो और उस कोशिकाओं के समूह को अगर हम इन तीन चारों को मिला देते हैं तो इसको हम क्या नाम दे देते हैं? इसको हम ऊतक नाम दे देते हैं। मेरी बात समझ में आपको आई होगी। मैंने क्या कहा कि कोशिकाओं का वह समूह है जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान हो, उसे हम क्या बोलते हैं? ऊतक बोलते हैं। कोशिकाओं का वह समूह है जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान हो, उसे हम क्या बोलते हैं? ऊतक बोलते हैं। ऊतक की परिभाषा आपको समझ में आ गई होगी। अब क्वेश्चन आपको पूछेगा कि समान उत्पत्ति और समान संरचना वाली कोशिकाओं के समूह को क्या कहा जाता है, तो आपका उत्तर रहेगा ऊतक कहलाता है। क्या कहलाता है? ऊतक कहलाता है। अब ये जो ऊतक होता है ये हमारे शरीर के अंदर, ऊतक जो होता है वो हमारे शरीर में विशेष स्थान पर विशेष कार्य करता है। विशेष स्थान पर क्या करता है? विशेष कार्य को संपादित करता है। विशेष कार्य को क्या करता है? संपादित। विशेष कार्य को संपादित करने का काम करता है। अब इस बात को भी समझना है कि भाई ऊतक है वो हमारे शरीर में विशेष स्थान का मतलब क्या है, विशेष कार्य का मतलब क्या है। जैसे आपने देखा होगा कि हमारा जो रक्त है, रक्त वो भी एक प्रकार का क्या है साथियों, रक्त भी हमारा एक प्रकार का क्या है, ऊतक है, संयोजी ऊतक जिसको बोलते हैं। आमाशय भी हमारा क्या है, एक ऊतक है साथियों, आमाशय है ना। कान भी हमारा एक क्या है, ऊतक है, कान भी हमारा ऊतक हो गया। अब ये जो आमाशय से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आमाशय क्या करता है, एक प्रकार का ऊतक है। और ये जो आमाशय है साथियों, ये क्या करता है, भोजन का पाचन करने का कार्य करता है। ये भोजन का क्या करता है, पाचन करता है। अब इसका स्थान भी विशेष है भाई, ये हमारे पेट में ही पाया जाता है। ये थोड़ी है कि एक व्यक्ति ये है, एक व्यक्ति ये है और एक व्यक्ति ये है। इस व्यक्ति में तो आमाशय पेट में है और इस दूसरे व्यक्ति के आमाशय उस इस सिर के ऊपर है। ये तो नहीं होता ना कभी, एक जैसे ही होता है, सभी के एक, एक जगह ही होता है वो आमाशय। इसका मतलब जो ऊतक होता है वो एक विशेष स्थान पर पाया जाता है और वो विशेष कार्य को ही संपन्न करता है। अब आमाशय क्या करेगा, सिर्फ और सिर्फ भोजन को पचाने का काम करेगा, आमाशय इसके अलावा कोई काम नहीं करता।
तो ये क्या हो गया, इसका विशेष स्थान हो गया और विशेष क्या हो गया, कार्य हो गया। तो इस प्रकार की संरचना को हम क्या बोलते हैं, ऊतक बोलते हैं। तो कोशिकाओं का वह समूह है जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान हो तथा शरीर के अंदर विशेष स्थान पर विशेष कार्य को संपादित करे, उस अंग को या फिर उस को हम क्या कहते हैं, उस कोशिका के समूह को हम बोलते हैं साथियों ऊतक। उम्मीद कर सकता हूं आपको यह समझ में आई होगी इसकी परिभाषा क्या है। मैंने समझाने की कोशिश पूरी की है, समझने की कोशिश आपको भी पूरी करनी है, ठीक है ना। एक दूसरे आपस में हम तालमेल बिठाएंगे तभी आपको समझ में आएगा और तभी मैं आपको समझा पाऊंगा। ऊतक की परिभाषा आपको समझ में आई होगी बिल्कुल अच्छे से। अब बात आती है साथियों कि विज्ञान की ऐसी शाखा यानी इस ऊतक का अध्ययन कौन सी विज्ञान में किया जाता है। ऊतक का जो अध्ययन है, ऊतक का जो अध्ययन है वो कौन सी विज्ञान में किया जाता है। अब आपको तो ये तो पता है साथियों जीव विज्ञान में होता है, भी Biology के अंदर होता है, लेकिन जीव विज्ञान की कौन सी शाखा होती है, तो जीव विज्ञान की उस शाखा को बोलते हैं औतिकी विज्ञान। क्या बोलते हैं? औतिकी विज्ञान। औतिकी विज्ञान में ऊतक का अध्ययन होता है और औतिकी विज्ञान का दूसरा नाम क्या है साथियों? हिस्टोलॉजी। क्या नाम है? हिस्टोलॉजी। क्या नाम है? हिस्टोलॉजी। मैंने आपको क्या बताया कि ऊतक का जो अध्ययन है वो जीव विज्ञान में किया जाता है और जीव विज्ञान की एक शाखा होती है जिसका नाम है औतिकी विज्ञान। औतिकी विज्ञान के अंदर आपका ऊतक का अध्ययन किया जाता है और इसी औतिकी विज्ञान को हम हिस्टोलॉजी के नाम से भी जानते हैं। जिस प्रकार से कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी में होता है, किस में होता है? साइटोलॉजी में। उसी प्रकार से ऊतक का अध्ययन कौन सी विज्ञान में होता है? हिस्टोलॉजी के अंदर होता है। यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अब बात करते हैं इस हिस्टोलॉजी या फिर इस औतिकी विज्ञान का जनक कौन है। इस हिस्टोलॉजी या फिर इस औतिकी विज्ञान का जनक कौन है, ये जनक आपसे पूछा जा सकता है और इसके जनक का नाम है मार्सिलो मेलपिघी। क्या नाम है? Marcelo Malpighi. Marcelo Malpighi. Marcelo Malpighi को जनक कहा जाता है औतिकी विज्ञान या फिर हिस्टोलॉजी का। औतिकी विज्ञान या हिस्टोलॉजी का जनक जो है ना वो मार्सिलो मेलपिघी को कहा जाता है। ये बात भी आपको समझ में आनी चाहिए। अब बात आती है कि ये जो ऊतक नाम आपको दिखाई दे रहा है, इस ऊतक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो सर्वप्रथम जो प्रयोग है वो एक व्यक्ति था साथियों, उसका नाम था बिच्चट। क्या नाम था? बिच्चट। बिच्चट नाम के व्यक्ति ने, बिच्चट नाम के व्यक्ति ने इस ऊतक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। तो मैंने आपको तीन चार बातें बताई हैं। सबसे पहली बात मैंने आपको ऊतक की परिभाषा बताई है कि कोशिकाओं का वह समूह है जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान हो और वह विशेष स्थान पर विशेष कार्य को संपादित करें, उसे हम क्या बोलते हैं साथियों? ऊतक बोलते हैं।
ऊतक का जो अध्ययन है वो जीव विज्ञान की शाखा औतिकी विज्ञान में किया जाता है और औतिकी विज्ञान को हम हिस्टोलॉजी के नाम से भी जानते हैं। औतिकी विज्ञान या फिर हिस्टोलॉजी का जो जनक है साथियों, उसका नाम है मार्सेलो मेलपिघी और इस ऊतक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था बिचट नाम के व्यक्ति ने। यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा अच्छे से। चलिए देखिए, बात हम ऊतक की कर रहे हैं। ऊतक क्या है देखिए, उत्पत्ति व संरचना में एक समान कोशिकाओं का वह समूह है जो शरीर के अंदर निश्चित स्थान पर एक निश्चित कार्य को संपन्न करें, उसे हम क्या बोलते हैं, ऊतक बोलते हैं। ये बात मैं आपको बता चुका हूं, समझ में भी आपको आई होगी। उसके बाद जीव विज्ञान की वह शाखा जिसमें ऊतकों का अध्ययन किया जाता है उसे हम औतिकी या फिर हिस्टोलॉजी के नाम से जानते हैं। औतिकी विज्ञान या फिर हिस्टोलॉजी के नाम से जानते हैं, जहां पर ऊतक का अध्ययन किया जाता है। मार्सिलो मेलपिघी को औतिकी विज्ञान का क्या माना जाता है, जनक माना जाता है, पितामह माना जाता है। ठीक है, बिच्चट ने सर्वप्रथम ऊतक शब्द का प्रयोग किया था। यहां तक आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगर आपको साथियों समझ में आ रहा है तो बस मैं आपसे रिक्वेस्ट कर सकता हूं, इस बात को आप समझने की कोशिश करो। प्लीज आप वीडियो को शेयर कर दो, जितने भी आपके पास ग्रुप हैं उन ग्रुपों में आपको शेयर करने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ आपको एक मिनट या तीस सेकंड लगेंगे और आपका भाई खुश, आपको अच्छे से काम, मतलब आपको अच्छे से पढ़ाएगा और आपकी नैया पार हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ तक आपको कोई दिक्कत, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको समझना है कि ऊतक कितने प्रकार का होता है। ऊतक जो है ना साथियों, वो दो प्रकार का होता है। ऊतक दो प्रकार का होता है। पहला प्रकार आपका होता है पादप ऊतक, पादप ऊतक, और दूसरा आपका होता है जंतु ऊतक। दूसरा कौन होता है? जंतु ऊतक। वैसे तो मैं अलग से पढ़ाने की कोशिश कर रहा था इस पादप ऊतक को, यानी जब मैं आपको पादप विज्ञान पढ़ाऊंगा तब पढ़ाने की सोच रहा था, लेकिन मैं अलग नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि दोनों को एक साथ पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा। तो इस पादप ऊतक को भी मैं यहीं पर आपको पढ़ा देता हूं, इसी टॉपिक में पढ़ा देता हूं, और जंतु ऊतक को भी हम पढ़ लेंगे। तो समझना है आपको कि ऊतक है ना वो कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का, एक पादप ऊतक और दूसरा आपका जंतु ऊतक। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं पादप ऊतक के बारे में। किसके बारे में? पादप ऊतक के बारे में, यानी आपका जो प्लांट टिश्यू होता है, प्लांट टिश्यू के बारे में बात करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो आप हेडिंग लगा सकते हैं पादप ऊतक। एक नंबर हमारा जो है ना वो है पादप ऊतक, पादप ऊतक या फिर प्लांट टिश्यू जिसको हम बोलते हैं। पादप ऊतक के बारे में बात करते हैं। पादप ऊतक क्या है? तो पादप ऊतक जो पादपों के अंदर पाया जाता है, जो पौधों के अंदर पाया जाता है, पौधों में किसी विशेष कार्य को संपन्न करता है, उसको हम पादप ऊतक बोलते हैं। तो इसकी परिभाषा आपसे कोई नहीं पूछेगा, बस बात आपको इतनी समझनी है कि ये कितने प्रकार का होता है। इस पादप ऊतक के प्रकार कितने हैं? तो साथियों ये जो पादप पादप ऊतक आपका जो होता है वो दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। पादप ऊतक आपका दो प्रकार का। अब वो दो प्रकार कौन कौन से होते हैं? पहला प्रकार आपका होता है विभज्योतक ऊतक, विभज्योतक ऊतक, पहला प्रकार आपका विभज्योतक ऊतक का होता है और दूसरा प्रकार जो होता है साथियों वो होता है स्थायी ऊतक का। किसका? स्थायी ऊतक का। स्थायी ऊतक, पहला विभज्योतक ऊतक, दूसरा आपका स्थायी ऊतक। पहला विभज्योतक ऊतक, दूसरा स्थायी ऊतक। मैं पादप ऊतक की बात कर रहा हूं। पादप ऊतक दो प्रकार का, विभज्योतक ऊतक और स्थायी ऊतक। ठीक है, कोई तकलीफ, कोई दिक्कत नहीं। अब हमें पढ़ना है डिटेल से सबसे पहले विभज्योतक ऊतक को। सबसे पहले हम बात करेंगे विभज्योतक ऊतक की। विभज्योतक ऊतक क्या है, विभज्योतक ऊतक क्या है उसकी हम बात करते हैं। देखिए ये मैं मिटा देता हूं साथियों। चलिए, हाँ, तो आप अच्छे से कॉपी के अंदर लिख सकते हैं इसको और अपनी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं मेरे साथ जुड़ करके। चलिए विभज्योतक ऊतक की बात करते हैं। इस नाम से आपको क्या दिखाई समझ में आ रहा है? विभज्योतक का मतलब विभाजन होना, विभज्योतक का मतलब विभाजन होना। तो ध्यान रखना, ये जो विभज्योतक ऊतक होते हैं इनके अंदर क्या पाई जाती है? विभाजन क्षमता पाई जाती है, विभाजन क्षमता पाई जाती है। पहली विशेषता, विभाजन क्षमता इनमें क्या होती है? पाई जाती है। एक नंबर विशेषता आपको ध्यान रखने साथ बस इसी प्रकार से आपको पढ़ना है कि विभज्योतक ऊतक यानी विभाजन की क्षमता जिसमें पाई जाए उसे हम क्या बोलते हैं? विभज्योतक ऊतक बोलते हैं। एक नंबर आपको बात समझ में आई। अब साथियों दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है कि ये जो विभज्योतक ऊतक होते हैं, ये जो विभज्योतक ऊतक होते हैं, इनकी जो कोशिका भित्ति होती है, इनकी जो भित्ति होती है वो क्या होती है? पतली होती है। इनकी भित्ति क्या होती है? पतली होती है। अब मैंने भित्ति क्यों लिखा? क्योंकि यहाँ पर पादप की बात कर रहे हैं और पादपों के अंदर तो भित्ति पाई जाती है। और जो विभज्योतक ऊतक होते हैं वो आपके, उनकी भित्ति क्या होती है? बिल्कुल पतली होती है। इनकी भित्ति क्या होती है? पतली होती है। एक नंबर बात, इनकी भित्ति पतली। दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है, इसके अंदर स्पष्ट केंद्रक पाया जाता है। इनके अंदर क्या होता है? स्पष्ट केंद्रक होता है, स्पष्ट केंद्रक होता है। दो नंबर बात आपको ये ध्यान रखनी है। और इनके अंदर जो कोशिका द्रव्य होता है वो सघन होता है। कोशिका द्रव्य कैसा होता है? सघन होता है। अब ये कोशिका द्रव्य क्या है, केंद्रक क्या है, भित्ति क्या है, ये बात मैं आपको कोशिका के चैप्टर में करवा चुका हूं। अगर आपने पीछे के वीडियो नहीं देखे तो पीछे के वीडियो देख लीजिए, आपका सारा काम हो जाएगा, सब कुछ आपको समझ में आएगा। यानी ये जो विभज्योतक ऊतक होता है इसमें विभाजन की क्षमता पाई जाती है, यानी कि भित्ति पतली होती है और इनके अंदर स्पष्ट केंद्रक होता है। केंद्रक जो है वो स्पष्ट दिखाई देता है, स्पष्ट होता है। भित्ति इसकी जो बाहरी दीवार होती है वो क्या होती है? बिल्कुल पतली होती है। और इनके अंदर जो कोशिका का द्रव्य होता है वो क्या होता है? बिल्कुल गाढ़ा होता है, सघन होता है। ये इसकी विशेषताएं हैं जो आपको याद रखनी पड़ेंगी।
ठीक है, उसके बाद बात करते हैं तो साथियों ये जो आपका विभज्योतक ऊतक होता है ये क्या करता है, विभाजन की क्षमता होती है, तो ये विभाजन करने का काम करता है। जैसे तने का विभाजन कर दिया, तनु तना इस प्रकार से विभाजित हो जाता है, टहनियाँ विभाजित हो जाती हैं, पत्तियां विभाजित हो जाती हैं, है ना। तो वही क्या काम है आप इसका, विभज्योतक ऊतक का काम है। अब देखिए इससे आगे हम बात करते हैं, यानी पौधा जो होता है ना, पौधा उसके मुख्य रूप से तीन भाग होते हैं। मुख्य रूप से कितने भाग होते हैं? तीन भाग, मुख्य रूप से तीन भाग होते हैं। यानी ये पौधा है आपका, एक पौधा है, इसके मुख्य रूप से तीन भाग होते हैं, तीन चार भाग होते हैं। जैसे एक इसकी जड़ हो गई है। अब देखिए ये इसका तना है, ये इसकी पत्ती है जो आप सभी को पता है, ये इसकी पत्ती है, और ये क्या है, इसकी टहनी है, ये इसकी क्या है, टहनी। अब समझना, टहनी, पत्ती और तने को मिलाकर के क्या कहा जाता है, तीनों को आपस में मिला दिया जाए तो इसको बोलते हैं प्रोह भाग। क्या बोलते हैं? प्रोह भाग। इसको हम बोलते हैं प्रोह भाग। और ये जो जड़ होती है, इस जड़ को कहा जाता है मूल। क्या कहा जाता है? मूल कहा जाता है। समझना मैंने क्या बताया कि आपका एक पौधा होता है, पौधे के तने, टहनी और पत्ती को अगर आपस में मिला देते हैं तो इसको बोल देते हैं प्रोह भाग, और जड़ को हम क्या बोलते हैं, मूल बोलते हैं। यहां तक कोई दिक्कत समझ में आ गया होगा आपको। अब समझना है कि ये जो विभज्योतक ऊतक होते हैं ये भी दो तीन प्रकार के होते हैं। विभज्योतक ऊतक भी आपके दो तीन प्रकार के होते हैं। पहला जो होता है वो होता है शीर्षस्थ। पहला जो होता है वो होता है शीर्षस्थ, शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक, शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक, शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक। ये भी तीन प्रकार का होता है। कहने का मतलब विभज्योतक ऊतक के अंदर विभाजन की क्षमता पाई जाती है, इसकी भित्ति पतली होती है, स्पष्ट केंद्रक होता है, सघन कोशिका द्रव्य होता है। ये तीन प्रकार के होते हैं। और सबसे पहला है आपका शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक। शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक की अगर हम बात करते हैं तो साथियों ये क्या करता है, ये जो शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक होता है ये आपका जो प्रोह भाग होता है और जो आपका मूल भाग होता है उसके शीर्ष की वृद्धि करता है। यानी प्रोह व मूल के शीर्ष भाग की वृद्धि के लिए उत्तरदायी, शीर्ष भाग की वृद्धि के लिए उत्तरदायी, वृद्धि के लिए उत्तरदायी। समझ में आई बात? समझना, प्रोह और मूल के शीर्ष भाग की वृद्धि के लिए उत्तरदायी कौन होता है? आपका यही शीर्षस्थ, शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक होता है। यानी तने का या प्रोह भाग का शीर्ष भाग कौन सा होगा? तो जो आपका प्रोह होता है उसका शीर्ष भाग ये पत्ती होती है, पत्ती होती है, टहनी होती है, इसका शीर्ष भाग, टहनी और पत्ती इसकी क्या होती है, शीर्ष भाग होता है। और जो जड़ होती है उसका शीर्ष भाग कौन सा होता है, ये आगे वाला भाग। आपने देखा होगा कि जड़ों के आगे इस प्रकार से क्या होती है, छोटी छोटी और पतली पतली जड़ें निकली होती हैं इस प्रकार से, पतली पतली बिल्कुल देखी होगी आपने। तो वही आपका क्या है, विभज्योतक ऊतक है। वही क्या है, विभज्योतक ऊतक। तो ये जो मूल यानी जो जड़ है, जड़ का जो शीर्ष भाग है उसकी वृद्धि और प्रोह जो आपका भाग था उसके शीर्ष की वृद्धि के लिए कौन उत्तरदायी होता है, तो आपका शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक उत्तरदायी होता है।
तो प्ररोह और मूल के शीर्ष भाग की वृद्धि के लिए आपका कौन सा उत्तक हो गया? शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक हो गया। इसी प्रकार से इसका साथियों जो दूसरा भाग है, इसका जो दूसरा भाग है उसका नाम आपको ध्यान रखना है, उसका नाम है अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक। अंतर्वेशी अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक, अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक। अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक क्या होता है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक का दूसरा नाम भी है। इस शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक को हम एपिकल मेरिस्टेम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एपिकल मेरिस्टेम के नाम से भी इसको जाना जाता है। एपिकल मेरिस्टेम, एपिकल मेरिस्टेम के नाम से भी इसको जाना जाता है, इस शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक को। अब हम बात करते हैं अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक की। अंतर्वेशी जो विभज्योतक ऊतक होता है साथियों, सबसे पहली बात तो अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक जो है ना वो क्या काम करेगा, यानी ये जो अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक होता है ये एक तो आपकी जो प्रव और जो प्रव संधि होती है, प्रव और जो प्रव संधि होती है, प्रव व प्रव संधि, प्रव व प्रव संधि तथा तथा तने की लंबाई में, तने की लंबाई में वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है, वृद्धि के लिए उत्तरदायी, वृद्धि के लिए उत्तरदायी। अब समझना इस बात को, मैंने क्या बताया, मैंने ये बताया कि जो अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक है वो प्रव और प्रव संधि तथा तने की लंबाई में वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है। कौन? आपका अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक। अब आप समझोगे भाई ये प्रव और प्रव संधि क्या है। आपने देखा होगा साथियों, प्रव और प्रव संधि का मतलब गांठ होता है। क्या होता है? गांठ। यानी आपने देखा होगा कि ये मान लो आपका तना है और तने से एक टहनी निकली है, तने से एक टहनी निकली है, तो ये यहाँ पर जहां से टहनी निकली है वहां पर आपको एक गांठ दिखाई देगी। क्या दिखाई देगी? गांठ। और उसी गांठ को हम क्या बोलते हैं? प्रव संधि बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रव संधि बोलते हैं। और इससे जो आगे ये टहनी जाती है, इससे आगे जो टहनी जाती है, इस टहनी को हम क्या बोलते हैं? प्रव बोलते हैं। टहनी को हम प्रव बोल देते हैं। और टहनी जहां से निकलती है वहां पर एक गांठ पाई जाती है, उस गांठ को हम बोलते हैं प्रव संधि। समझ में आई होगी बात। तो इस प्रव संधि और प्रव की वृद्धि के लिए, यानी इसकी लंबाई के लिए, भाई टहनी कितनी लंबी होगी ये किस बात के ऊपर निर्भर करता है? वो इस अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक के ऊपर निर्भर करता है। तो यानी इस प्रव संधि का आकार कितना मोटा होना है और इस टहनी की लंबाई कितनी होनी है, ये किसके ऊपर निर्भर करता है? ये अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक के ऊपर निर्भर करता है। इसी प्रकार से तने की लंबाई, ये जो तना है ये कितना लंबा होगा, ये जो तना है ये कितना लंबा होगा, ये बात भी किसके ऊपर निर्भर करती है साथियों? इसी अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक के ऊपर निर्भर करती है। समझ में आया होगा आपको, कोई दिक्कत आपको नहीं हुई होगी, अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आया? चलिए अब इसका जो तीसरा जो पार्ट है साथियों वो है आपका पार्श्वीय विभज्योतक ऊतक। पार्श्वीय विभज्योतक ऊतक।
पार्श्वीय विभज्योतक उत्तक। पार्श्वीय विभज्योतक उत्तक की बात करते हैं, जो पार्श्वीय विभज्योतक उत्तक होता है वो क्या करता है? पार्श्वीय विभज्योतक उत्तक जो होता है ना साथियों, वो तने और जड़ की मोटाई में वृद्धि के लिए, तने व जड़ की मोटाई में वृद्धि के लिए क्या होता है? मोटाई में वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है, वृद्धि के लिए उत्तरदायी। यानी जो अंतर्वेशी होता है वो तो लंबाई में वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, लेकिन आपका जो पार्श्वीय विभज्योतक ऊतक है वो तने और जड़ की मोटाई में क्या करता है? वृद्धि करता है। यानी आपका तना कितना मोटा होना है और जड़ कितनी मोटी होनी है, ये किस बात के ऊपर निर्भर करता है? ये पार्श्वीय विभज्योतक ऊतक के ऊपर निर्भर करता है। तो पार्श्वीय विभज्योतक ऊतक तने और जड़ की मोटाई में वृद्धि के लिए क्या होता है? उत्तरदायी होता है। यहां तक कोई दिक्कत? मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है साथियों, समझ में आपको आ गया होगा। अब देखिए, ये जो पार्श्वीय विभज्योतक ऊतक होता है इसका एक दूसरा नाम भी है। इस पार्श्विक विभज्योतक ऊतक को हम केबीएल मेरिस्टेम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? केबीएल मेरिस्टेम के नाम से भी जानते हैं। केबीएल मेरिस्टेम के नाम से भी इसको जानते हैं। केबीएल मेरिस्टेम के नाम से भी इसको जाना जाता है। यहां तक कोई दिक्कत, कोई टेंशन, कोई फिक्र, कोई टेंशन फिक्र नहीं रखनी साथियों। आपकी जॉब सिक्योर है बिल्कुल। अगर आप तैयारी करोगे मेरे साथ तो साइंस आपको आपकी मंजिल से नहीं, नहीं रोक सकती, ये मैं आपसे दावा करता हूँ। किसी भी एग्जाम के अंदर अगर आप सफलता पाना चाहते हैं और उसमें अगर आपकी बाधा साइंस है तो अब आपकी बाधा साइंस नहीं रहेगी। लेकिन साथियों विश्वास आपको करना पड़ेगा, प्यार प्रेम आपका देना पड़ेगा, तभी मैं आपके लिए कुछ कर पाऊंगा। अब हम इस पादप ऊतक के पहले भाग विभज्योतक ऊतक के बारे में बात करते हैं। देखिए विभज्योतक ऊतक, इन ऊतकों में अत्यंत विभाजन क्षमता पाई जाती है, जो मैं आपको बता चुका हूं पहले। विभाजन की क्षमता अत्यंत पाई जाती है, ज्यादा पाई जाती है। इन ऊतकों में कोशिका भित्ति पतली होती है, स्पष्ट केंद्रक होता है, सघन कोशिका द्रव्य पाया जाता है, ये बात भी मैं आपको बता चुका हूं। जबकि रसधानी इसमें नहीं पाई जाती और इतनी बात इतनी ज्यादा बात इंपॉर्टेंट भी नहीं है ये। पौधों के प्रोह व मूल के शीर्ष वाले भागों की वृद्धि हेतु शीर्षस्थ विभज्योतक ऊतक कार्य करता है, जिसको हम एपिकल मेरिस्टेम के नाम से जानते हैं। जबकि पौधे के पर्व और पर्व संधि अर्थात क्षेत्र में वृद्धि और तने की लंबाई में वृद्धि अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक करता है। मैंने बताया था ना अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक के बारे में। अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक क्या करता है? पर्व और पर्व संधि की लंबाई में वृद्धि करता है। पर्व का मतलब टहनी और पर्व संधि का मतलब वो गांठ। तो टहनी अगर बढ़ेगी तो उससे भाई टहनियां टहनियां इस प्रकार से ज्यादा बढ़ेंगी तो बताओ इस पौधे का क्षेत्र बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ेगा। तो यही तो बात दे रखी है क्षेत्र में वृद्धि। तो पर्व और पर्व संधि यानी क्षेत्र में वृद्धि और तने की लंबाई में वृद्धि कौन करता है? तो अंतर्वेशी विभज्योतक ऊतक करता है।
उसके बाद मैंने बताया था आपको पार्श्वीय विभज्योतक ऊतक, जिसको हम क्या बोलते हैं, केबीएल मेरिस्टेम के नाम से भी उसको जानते हैं। तो ये जो पार्श्वीय विभज्योतक होता है ये आपका जो तना और जो जड़ होता है उसके पार्श्व भाग अर्थात मोटाई में वृद्धि करने के लिए उत्तरदायी होता है। पार्श्व भाग को हम क्या बोलते हैं, मोटाई बोलते हैं। तो पार्श्व भाग या फिर मोटाई में वृद्धि के लिए कौन उत्तरदायी होता है साथियों? तो आपका पार्श्व विभज्योतक ऊतक कार्य करता है। यहां तक समझ में आपको आया होगा अच्छे से, बिल्कुल। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो पादप ऊतक का हमने पहला पार्ट कंप्लीट कर लिया। अब हम बात करते हैं साथियों दूसरे पार्ट की। और हमारा जो दूसरा पार्ट आता है वो मैंने आपको बताया भी था, दूसरा पार्ट हमारा है स्थायी ऊतक। दूसरा पार्ट है स्थायी ऊतक। अब हम बात करते हैं स्थायी ऊतक के बारे में। अब आपने अभी अभी पढ़ा था कि जो विभज्योतक ऊतक होता है उसके अंदर अत्यंत विभाजन क्षमता पाई जाती है, लेकिन ये जो आपका स्थायी ऊतक है इसका नाम ही देखो स्थायी है, इसमें कोई विभाजन नहीं पाया जाता, इसमें विभाजन की क्षमता नहीं पाई जाती, विभाजन की क्षमता नहीं पाई जाती, विभाजन की क्षमता नहीं पाई जाती है, नहीं पाई जाती है, विभाजन की क्षमता इसके अंदर नहीं पाई जाती है, ये बिल्कुल स्थायी होता है। अगर हम बात करते हैं साथियों, अगर हम बात करते हैं स्थायी ऊतक की, तो स्थायी ऊतक जो होते हैं वो कई प्रकार के होते हैं। स्थायी ऊतक आपके तीन प्रकार के होते हैं। स्थायी ऊतक सॉरी दो प्रकार के होते हैं। स्थायी ऊतक कितने प्रकार के? दो प्रकार के। स्थायी ऊतक आपके दो प्रकार के होते हैं और वो दो प्रकार कौन कौन से हैं? एक तो है आपका सरल स्थायी ऊतक, एक नंबर आपका है सरल स्थायी ऊतक, सरल स्थायी ऊतक, और इसका जो दूसरा भाग है वो है जटिल स्थायी ऊतक, जटिल स्थायी ऊतक। समझना इस बात को, स्थायी ऊतक जिनके अंदर विभाजन क्षमता नहीं पाई जाती, ये दो प्रकार के होते हैं, सरल स्थायी ऊतक और जटिल स्थायी ऊतक। सबसे पहले हम किसके बारे में बात करेंगे? सरल स्थायी ऊतक के बारे में बात करेंगे। अब ये जो सरल स्थायी ऊतक है इसको भी साथियों तीन भागों में बांट दिया। इस सरल स्थायी ऊतक को भी हमने तीन भागों में बांट दिया और इसका जो पहला पार्ट है साथियों, इसका जो पहला भाग है वो है आपका मृदुतक। पहला कौन सा है? मृदुतक। इसका जो दूसरा है, इसका जो बी पार्ट है, इसका जो दूसरा पार्ट है वो है साथियों स्थूल कोणोतक, स्थूल कोणोतक, स्थूल कोण ऊतक दूसरा पार्ट। और इसका साथियों जो तीसरा भाग है, इसका जो तीसरा पार्ट है वो भी आपको ध्यान रखना है। इसका तीसरा पार्ट है साथियों दृढ़तोतक, दृढ़तोतक।
समझ में आ रही बात? बिल्कुल। अब मैंने आपको बताया कि स्थायी ऊतक में विभाजन क्षमता नहीं पाई जाती। स्थायी ऊतक दो प्रकार के होते हैं, सरल स्थायी ऊतक और जटिल स्थायी ऊतक। सरल स्थायी ऊतक को हमने दो तीन पार्टों में बांट दिया, मृदुतक, स्थूल कोण ऊतक और दृढ़ ऊतक। सबसे पहले हम बात किसके बारे में करेंगे? मृदुतक के बारे में करेंगे। तो आप हेडिंग लगा सकते हैं मृदुतक। जिस प्रकार से मैं आपको लिखवा रहा हूं, पढ़ा रहा हूं, वैसा का वैसा आप लिख लो साथियों, कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। एक बार विश्वास करके देखो आप, एक बार ना क्वेश्चन आंसर लगा के देखना किसी भी बुक के, फिर आपको पता चलेगा कि भाई कंसेप्ट कितना अच्छा है और कितना अच्छा कंटेंट मैं आपको दे रहा हूं। अब हम बात करते हैं मृदुतक की। तो सबसे पहली बात, मृदुतक का दूसरा नाम, जिसको हम उपनाम के नाम से जानते हैं, इसका उपनाम क्या है, इसका दूसरा नाम क्या है? तो इस मृदुतक को हम पेरेनकाइमा के नाम से भी जानते हैं, पेरेनकाइमा। इसको हम पेरेनकाइमा भी कहते हैं, पेरेनकाइमा के नाम से भी इसको जाना जाता है। एक नंबर बात आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद ये जो आपका मृदुतक होता है, इसकी कोशिका जीवित होती है। इसकी जो कोशिका होती है वो क्या होती है? जीवित। कोशिका क्या होती है? कोशिका जीवित होती है। कोशिका जीवित और कोशिका के मध्य खाली स्थान ज्यादा पाया जाता है। कोशिका के मध्य क्या पाया जाता है? स्थान ज्यादा पाया जाता है। कोशिका के मध्य, कोशिका के मध्य काफी रिक्त स्थान होता है, काफी रिक्त स्थान होता है। यानी कहने का मतलब ये मान लो हमारा क्या है, ऊतक है। भाई कोशिकाओं के समूह को हम क्या बोलते हैं? ऊतक बोलते हैं। तो ये हमारा ऊतक है। कौन सा ऊतक है? हम इसको नाम दे दिया मृदुतक। अगर ये कोशिकाएं जीवित हैं, अगर ये कोशिकाएं जीवित हैं और इनके बीच में गैप ज्यादा पाया जाए, इनके बीच में गैप ज्यादा पाया जाए, तो उसको हम क्या बोल देते हैं? उसको बोल देते हैं मृदुतक। उसको हम क्या बोल देते हैं? मृदुतक। तो मृदुतक जो होता है उसको हम पेरेनकाइमा के नाम से भी जानते हैं। और मृदुतक की जो कोशिकाएं होती हैं वो जीवित होती हैं और कोशिका के मध्य काफी स्थान पाया जाता है, यानी एक कोशिका के बाद दूसरी कोशिका के बीच में क्या होता है? स्थान होता है। क्योंकि कोशिकाओं के समूह को क्या बोलते हैं? ऊतक बोलते हैं। तो इनमें बहुत सारी कोशिकाएं होंगी और प्रत्येक कोशिका के बीच में क्या होगा? ज्यादा रिक्त स्थान होगा। ये इसकी विशेषता है। अब ये जो मृदुतक होता है ये कार्य क्या करता है, काम क्या करता है, इसका काम क्या है, इसका कार्य क्या है, इसके कार्य की बात करते हैं। तो साथियों इसके कार्य की अगर हम बात करें, इसके कार्य की बात करें तो ये भोजन का संचय करता है। क्या करता है? भोजन का संचय। भोजन का संचय करने का काम करता है। संचय का मतलब इकट्ठा करना, भोजन का संचय करने का मतलब भोजन को इकट्ठा करना। भोजन को इकट्ठा करने का काम कौन करता है? यही करता है आपका मृदुतक। मृदुतक जो है ना वो भोजन का संचय करता है। किसके अंदर? पौधों के अंदर। भोजन का संचय पत्तियों के अंदर होता है। कहां पर होता है? पत्तियों के अंदर, है ना, पत्तियों के अंदर। किसके रूप में भोजन का संचय होता है? तो मंड या फिर स्टार्च के रूप में। किसके रूप में? मंड या स्टार्च के रूप में। मैंने आपको बताया था कि पौधों के अंदर जो भोजन का संचय होता है वो मंड या फिर स्टार्च के द्वारा स्टार्च के माध्यम से होता है। और अगर जंतुओं की बात करते हैं तो जंतुओं के शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में भोजन का संचय होता है, लेकिन पौधों के अंदर जो भोजन का संचय होता है वो करता कौन है? मृदुतक ऊतक करता है। और होता किसके रूप में है? मंड या फिर स्टार्च के रूप में इसका संचय होता है भोजन का। जब जब इसकी जरूरत पड़ती है तो ये मंड या स्टार्च फिर काम आता रहता है, है ना। जिस प्रकार से हमें भूख लगती है तो हम खाना खा लेते हैं, लेकिन हमारे या ये थोड़ी कि एक बार खाना खा लिया और वो एक बार में सारा पच जाता है, पच तो जाता है लेकिन वो क्या है, इकट्ठा हो जाता है। जब जब हमें शरीर में जरूरत पड़ती है ऊर्जा की, वैसे वैसे वो भोजन क्या है, वैसे वैसे वो भोजन मतलब आगे से आगे, वो भोजन आगे से आगे मतलब क्या है, वो थोड़ा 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 करके हमारे पूरे शरीर में काम आता रहता है वो, है ना, वो काम आता रहता है। आई बात समझ में? अब बात करते हैं नेक्स्ट, अब बात करते हैं इससे आगे। मैंने आपको मृदुतक का कार्य बता दिया, मृदुतक का क्या कार्य है, तो ये भोजन का संचय करने का काम करता है, ठीक है, भोजन का संचय करने का काम करता है। अब हम बात करते हैं यदि इन मृदुतक के अंदर, ये मृदुतक किसके अंदर पाया जाए, यदि यह, यह हरित लवक में पाया जाता है, यदि यह हरित लवक में पाया जाता है, कहां पर? हरित लवक में। यदि यह हरित लवक में पाया जाता है तो इसको हम एक नया नाम दे देते हैं और इसको हम बोल देते हैं हरित ऊतक। क्या नाम दे देते, क्या नाम से पुकारते हैं फिर इसको हम हरित ऊतक के नाम से पुकारते हैं। मैंने क्या कहा कि यदि यही मृदुतक, यही मृदुतक किसके अंदर पाया जाए, यही मृदुतक अगर हरित लवक में पाया जाए तो इसको हम क्या नाम दे, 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 देंगे, हरित ऊतक नाम देंगे। क्वेश्चन पूछा गया था कि हरित ऊतक है दृढ़ ऊतक, स्थूल कोण ऊतक या फिर मृदुतक। तो साथियों हरित ऊतक एक प्रकार का मृदुतक होता है, क्योंकि यही मृदुतक अगर किसके अंदर पाया जाता है, हरित लवक के अंदर पाया जाता है। किसके अंदर पाया जाता है, हरित लवक के अंदर पाया जाता है, तो उसको हम क्या नाम दे देते हैं, हरित ऊतक नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं, हरित ऊतक नाम देते हैं। समझ में आई बात? बिल्कुल आपको समझ में आई होगी, है ना, बिल्कुल आपको ये बात समझ में आई होगी अच्छे से कि भाई हरित ऊतक जो है ना, हरित ऊतक कब कहेंगे, जब मृदुतक आपका हरित लवक के अंदर पाया जाता है। बिल्कुल आपको क्लियर है ये बात। आगे बढ़ते हैं, आगे चर्चा करते हैं। अब साथियों जो आपके जलीय पौधे होते हैं, जलीय पौधे, जो जलीय पौधे होते हैं, जलीय पौधों की जो, जलीय पौधों के अंदर जो मृदुतक होता है, जलीय पौधों में जो मृदुतक होता है, उस मृदुतक की जो कोशिका है, उस मृदुतक की जो कोशिका है ना, उस कोशिका के अंदर, मृदुतक की कोशिका के अंदर, कौन से पौधों में, जलीय पौधों में, जलीय पौधों में मृदुतक की कोशिका के अंदर वायु गुहिका पाई जाती है। क्या पाई जाती है? वायु गुहिका। इस कोशिका के अंदर क्या पाई जाती है? वायु गुहिका पाई जाती है, यानी एयर कैविटी पाई जाती है, वायु गुहिका। यानी ये मान लो एक जलीय पौधा है, ये मान लो एक जलीय पौधा है, जल के अंदर ये विकसित हो रहा हो रहा है, और यहाँ पर मान लो एक ऊतक है और उस ऊतक का नाम हमने दे दिया मृदुतक। क्या नाम दे दिया? मृदुतक नाम दे दिया। अब इस मृदुतक की जो, इस मृदुतक की जो इस मृदुतक की जो कोशिका है उस कोशिका के बीच में ये मान लो एक प्रकार की क्या है, वायु गुहिका है। ये यहाँ पर इस प्रकार से एक वायु गुहिका पाई जाती है। अगर जलीय पौधों में ये मृदुतक है तो उसके मध्य क्या पाई जाएगी आपको, एक वायु गुहिका पाई जाएगी, एयर कैविटी पाई जाएगी, वायु गुहिका। और उसी वायु गुहिका के कारण, उसी वायु गुहिका के कारण साथियों इसे मृदुतक को हम क्या बोल देते हैं, वायुतक भी बोल देते हैं। क्या नाम दे देते हैं इसको, वायुतक के नाम से भी इसको जानते हैं। और वायुतक को हम क्या बोलते हैं, एरेनकाइमा भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एरेनकाइमा। इसको हम एरेनकाइमा के नाम से भी जानते हैं, एरेनकाइमा। समझ में आई बात? कोई दिक्कत? मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है। और अगर ये हरित ऊतक में पाया जाए तो हरित ऊतक का दूसरा नाम होता है क्लोरेनकाइमा। क्या नाम होता है, क्लोरेनकाइमा, क्लोरेनकाइमा। क्लोरेनकाइमा भी इसको कहा जाता है, इसको एरेनकाइमा भी कहा जाता है, इसको पेरेनकाइमा भी कहा जाता है। ये सारे नाम आपको ध्यान रखने हैं। तो वायुतक किसको बोलते हैं? अगर यही ऊतक, यही मृदुतक आपका जलीय पौधों में पाया जाए तो उसको हम एरेनकाइमा के नाम से जानते हैं। अगर यही मृदुतक आपका हरित लवक में पाया जाए तो उसका, उसको हम हरित लवक, हरित ऊतक के नाम से जानते हैं या फिर क्लोरेनकाइमा के नाम से जानते हैं। और अगर यही ऊतक, अगर यही ऊतक आपका सभी प्रकार की, अगर हम बात करें सभी प्रकार के पौधों की, तब उसको हम पेरेन्काइमा के नाम से जानते हैं। अब जो मृदुतक होता है ना, मृदुतक, इस मृदुतक के कारण या फिर इस एरेनकाइमा के कारण पौधों के अंदर उत्प्लावनता का गुण पाया जाता है। पौधों में उत्प्लावनता का गुण, उत्प्लावनता का जो गुण है वो किसके कारण पाया जाता है? उत्प्लावनता का गुण आपका इसी मृदुतक के कारण पाया जाता है। उत्प्लावनता का मतलब होता है तैरना, उत्प्लावनता का मतलब तैरना। अब पौधे जो होते हैं, यानी जो लकड़ी होती है वो आपने देखा होगा पानी के ऊपर तैरती है, वो किसकी उपस्थिति के कारण तैरती है? वो इस वायुतक या फिर वायु गुहिका या फिर एरेनकाइमा के कारण तैरती है। किसके कारण तैरती है? एरेनकाइमा के कारण तैरती है। उत्प्लावनता का गुण एरेनकाइमा के कारण होता है। ये क्वेश्चन पूछा गया इसलिए मैंने आपको यहाँ पर बताया है। उम्मीद कर सकता हूँ बात आपको समझ में आई होगी। मैंने आपको स्थायी ऊतक का, सरल स्थायी ऊतक का पहला पार्ट मैंने आपको मृदुतक करवा दिया। अब बात आती है स्थूल कोण ऊतक और मृदुतक ऊतक की, वो हम आगे करेंगे, लेकिन आपको पहले मृदुतक समझना पड़ेगा अच्छे से। यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा। एक बार फिर से इसको रिपीट कर लीजिए। देखिए आगे मैं आपको रिपीट करवा देता हूं। देखिए बात हम स्थायी ऊतक की करते हैं तो स्थायी ऊतक वे ऊतक होते हैं जिनमें विभाजन क्षमता नहीं पाई जाती। जिनके अंदर विभाजन क्षमता नहीं होती उसको हम क्या बोलते हैं? स्थायी ऊतक बोलते हैं। और जिनके अंदर विभाजन क्षमता होती है उसको हम क्या बोलते हैं साथियों? उसको बोलते हैं विभज्योतक ऊतक। तो इनके अंदर विभाजन क्षमता नहीं होती, इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे? इसलिए इसको हम बोलेंगे स्थायी ऊतक तथा स्थायी रूप व आकार में विभेदित होकर क्या करते हैं, विशेष कार्य को संपादित करते हैं। ये इंपॉर्टेंट बात नहीं है, बस आपको इतनी ध्यान रखने की स्थायी ऊतक में विभाजन की क्षमता नहीं पाई जाती, उन्हें हम क्या बोलते हैं, स्थायी ऊतक बोलते हैं। ये तीन दो प्रकार के होते हैं, एक आपका सरल स्थायी ऊतक, एक आपका जटिल स्थायी ऊतक। तो सबसे पहले बात करते हैं सरल स्थायी ऊतक की, और सरल स्थायी ऊतक में सबसे पहले बात करते हैं मृदुतक की। किसकी बात करते हैं? मृदुतक की बात करते हैं, पेरेन्काइमा की बात करते हैं। देखिए, इस ऊतक की कोशिका जीवित होती है और कोशिका के मध्य काफी रिक्त स्थान पाया जाता है, जो मैंने आपको बताया था, अगर आपको याद है तो। इस ऊतक की जो कोशिका है वो जीवित होती है और कोशिका के मध्य क्या पाया जाता है, काफी रिक्त स्थान पाया जाता है। और यह क्या करता है, ऊतक भोजन का संचय करने का काम करता है मंड या फिर स्टार्च के रूप में। यदि इन ऊतकों में हरित लवक पाया जाए, यदि इन ऊतकों में क्या पाया जाए, हरित लवक, यदि ये ऊतक हरित लवक के अंदर पाए जाएं, यदि यही ऊतक क्या है, हरित लवक में पाए जाएं, तो इसको हम क्या नाम दे देते हैं, इसको हम क्लोरेनकाइमा नाम दे देते हैं, हरित ऊतक नाम दे देते हैं। अगर आपका मृदुतक किसके अंदर पाया जाए, अगर आपका मृदुतक पाया जाए हरित लवक में, अगर आपका हरित लवक में मृदुतक है तो उसको हम क्या कहेंगे, फिर मृदुतक नहीं कह करके उसको हम क्या कहेंगे, हरित ऊतक कहेंगे या फिर क्लोरेनकाइमा कहेंगे। इसी प्रकार से अगर जलीय पौधों में ये पाया जाए तो उसको हम क्या कहेंगे, वायुतक कहेंगे। क्यों कहेंगे वायुतक, उसका कारण देखिए, मैंने आपको यहाँ पर बता रखा है कि जलीय पौधों में मृदुतक की जो कोशिका होती है उसके मध्य बड़ी वायु गुहिका होती है। क्या होती है, बड़ी वायु गुहिका होती है, एयर कैविटी होती है, इसीलिए इन्हें हम क्या बोलते हैं, वायुतक भी बोलते हैं। इसको हम एरेनकाइमा के नाम से भी इसको जानते हैं, वायुतक या फिर एरेनकाइमा के नाम से भी इसको जानते हैं। जो पादप को उत्प्लावनता प्रदान करते हैं, जो पादप को क्या करते हैं, उत्प्लावनता करने का, उत्प्लावनता प्रदान करने का काम करते हैं, तैरने का गुण इनके अंदर इसी वायुतक के कारण पाया जाता है। तो साथियों, आज मैंने आपको पादप ऊतक का पार्ट करवाया है, कल थोड़ा बहुत इस पादप ऊतक का और बचा है वो करवा दूंगा, उसके बाद मैं आपको जंतु ऊतक करवा दूंगा, फिर हमारा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो जबरदस्त तरीके से पढ़ते रहिए, मजे से पढ़ते रहिए, इसी प्रकार से मैं आपको पढ़ाता रहूंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे साथियों, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। बस वीडियो को शेयर करके जाना है, लाइक करके जाना है अगर आपको पसंद आया तो। तैयारी करो जबरदस्त तरीके से, नोट्स बनाओ, इसके नोट्स मैं खुद भी दूंगा, लेकिन खुद के नोट्स बनाए हुए बहुत अच्छे होते हैं, इसलिए खुद को नोट्स भी बनाने हैं। चलिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय, थैंक यू।